RD SHARMA SOLUTION देख रहे हैं, क्लास 11th है, चैप्टर 30, derivatives, एक्सरसाइज है 30.5। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। इसमें है जो एफ एक्स आपको दिया है, जो फंक्शन दिया है वो है 2 की पावर एक्स और कॉट एक्स और डिवाइडेड बाय रूट एक्स। तो इसको हम यू लेंगे, इसको वी लेंगे और फिर यू डैश करेंगे। यू डैश आपको कैसे करना होगा, इसमें लगाना होगा प्रोडक्ट रूल। तो प्रोडक्ट रूल लगाते हैं इसमें, पहले 2 की पावर एक्स, कॉट एक्स का होता है माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, फिर प्लस कर दीजिए। अब हम करेंगे कॉट एक्स को ऐसे रख देंगे, 2 की पावर एक्स का करेंगे तो 2 की पावर एक्स का होता है 2 की पावर एक्स लॉग ई ए, यानी कि लॉग 2। ये आ गया आपका यू डैश। अब हम वी डैश करेंगे तो रूट एक्स का क्या होगा, रूट एक्स, रूट एक्स का कैसे, कैसे होता है, रूट एक्स को हम मानेंगे एक्स की पावर हाफ, और एक्स की पावर हाफ का क्या होता है, हाफ एक्स की पावर हाफ माइनस वन, तो होगा हाफ एक्स की पावर माइनस हाफ, इसको नीचे ले जाएंगे one by two root x, one by two root, root x आ गया। अब पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि रूट एक्स को यू डैश से, वो जो यहाँ देख रहे हैं आप, और फिर यू को वी डैश से, जो आप इन दोनों को मल्टीप्लिकेशन यहाँ देख रहे हैं, और डिवाइड कैसे करेंगे, वी स्क्वायर से, रूट एक्स का होल स्क्वायर यानी कि एक्स आएगा इसमें, रूट एक्स का होल स्क्वायर कितना होता है एक्स, तो आप यहाँ पर जो एक्स देख रहे हैं वो ये ऐसे देख रहे हैं। अब इसमें क्या करेंगे हम, ये वाले में हम रूट एक्स मतलब इसका एलसीएम ले लेंगे। अगर इसका एलसीएम लें, जैसे मैं इस पूरे को डिवाइडेड बाय 1 मानूं, तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, इसको इससे मल्टीप्लाई करके यहाँ लिख दीजिए, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट एक्स और ये जो रूट एक्स है ये बन जाएगा कितना, एक्स, ठीक है। और ये जो 2 की पावर एक्स है और 2 है, इसको कैसे लिखेंगे देखिए, ये, ये तो समझ, पहले आप इसको टू, टू को हटा देंगे यहाँ से, रूट एक्स को ही लेंगे, इसको 2 को हटा रहा हूँ, ऊपर 2 की पावर एक्स है, नीचे आपका 2 की पावर 1 है, तो ये क्या होगा 2 की पावर एक्स और ऊपर जाएगा ये 2 की पावर माइनस वन, 2 की पावर एक्स माइनस वन बन जाएगा ये, ठीक है। तो ये 2 की पावर एक्स और टू की टू को हटा के यहाँ 2 की पावर एक्स माइनस वन रख दिया। अब आप इसका रूट एक्स एलसीएम ले लीजिए, रूट एक्स इससे मल्टीप्लाई होगा, रूट एक्स रूट एक्स होता है एक्स, और ये तो खैर है ही, और माइनस क्या होगा 2 की पावर एक्स माइनस वन जो ये आया, और कॉट एक्स, और डिवाइडेड बाय क्या होगा, पूरे के नीचे रूट एक्स आएगा, तो रूट एक्स आप देख रहे हैं, रूट एक्स को नीचे ले आइए, इसके साथ एक ही बात है, यहाँ है यहाँ एक ही बात है, तो एक्स रूट एक्स हो गया। ऊपर आप देखिएगा इस जगह पे जो हमने मल्टीप्लाई किया, इसमें जैसे ही हम एक्स को अंदर ले जाएंगे, जिस इस एक्स को अंदर ले जाएंगे तो ये होगा, और 2 की पावर एक्स को देखिए यहाँ 2 की पावर एक्स, 2 की पावर एक्स सब जगह है। तो अभी फिलहाल के लिए हमने इसलिए ये किया था कि रूट जब हम इसका एलसीएम लें तो रूट एक्स ही रहे। फिर उसके बाद अगर आप देखें 2 की पावर एक्स माइनस वन है, ये बेसिकली 2 की पावर एक्स बाई 2 ही तो है, तो 2 की पावर एक्स यहाँ से, 2 की पावर एक्स यहाँ से, 2 की पावर एक्स यहाँ से कॉमन ले लीजिए, तो बाई 2 ही बचा। 2 की पावर एक्स हमने बाहर ले लिया, यहाँ आया माइनस कोसेक स्क्वायर एक्स, यहाँ आया आपका लॉग 2 cos x और ये एक्स, कॉट एक्स और log log two cot x x. यहाँ हमने टू की पावर एक्स ले लिया तो बाई टू है, कॉट एक्स बाई टू आया, राइट। यहाँ बस इतना ही आंसर है। ये जो एक्स रूट एक्स है इसको, ये पूरा आंसर हो गया। जो एक्स रूट एक्स है इसको ऐसे लिखा गया है, रूट एक्स है एक्स की पावर हाफ, तो वन और हाफ जुड़ जाएगा तो एक्स की पावर थ्री बाई टू, ऐसे लिखा हुआ है। ये आपका ये आपका फाइनल आंसर है। अब है सवाल संख्या तेरह, इसमें है जो सवाल दिया है वो पहले दिखा दूं आपको। वो दिया है sine x minus x cos x divided by x sine x plus cos x. ये u है, ये v है। पहले u डैश निकालना है, v डैश निकालना है आपको। तो साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स और minus x cos x. X cos x का क्या होगा, पहले मैं x cos x का बता देता हूँ। ये x cos x का हम प्रोडक्ट रूल से करेंगे, तो पहले x होगा, cos x का होगा माइनस साइन एक्स और फिर cos x और x का तो फिर वन ही हो जाएगा, तो cos x minus x sine x हो गया। तो cos x माइनस, या ये कहें कि x sine x minus cos x, क्योंकि ये नेगेटिव में है, ध्यान रखिएगा ये नेगेटिव में है, इसलिए इसको प्लस कर दीजिए, इसको नेगेटिव कर दीजिए। यहाँ पर यहाँ पर जो है आपका नीचे x sine x plus cos x है, तो cos x का तो माइनस साइन एक्स डायरेक्ट लिख दीजिए। अब x साइन एक्स का बता देता हूँ आपको, तो x साइन एक्स का cos x plus sine x यहाँ रखिए और d by d x of x ये हो गया, x cos x plus sine x. तो x cos x plus sine x ये हो गया और cos x का तो खैर माइनस साइन एक्स हो ही गया। कहने का मतलब ये है कि इसमें x, इसमें cos x और cos x कैंसिल हो गया, ये x sin x आया, इसमें sin x और sin x कैंसिल हो गया, केवल x cos x आया। तो अल्टीमेटली u डैश आ गया x sin x और v डैश आ गया आपका x cos x। क्लियर है? अब हम अपना काम करेंगे, u डैश को v से मल्टीप्लाई करिए, मतलब x sin x को आप मल्टीप्लाई करेंगे x sin x plus cos x से, और x cos x को मल्टीप्लाई करेंगे आप sin x minus x cos x से। तो x cos x को आप मल्टीप्लाई करें sin x minus x cos x से, और डिनोमिनेटर क्या है आपका, ये v, v का whole square, x sin x plus cos x का होल स्क्वायर। ये अंत तक ऐसे चलेगा, इसको इसको ऐसे लिख दीजिए, ये अंत तक ऐसे चलेगा। ऊपर आपको कुछ नहीं करना है, ऊपर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको। तो ये क्या बनेगा, ये x square sine square x, ये बनेगा cos x x sine x, x cos x sine x, ये बनेगा x cos x sine x, यहाँ हो गया माइनस में, और ये आपका हुआ माइनस माइनस प्लस और x square cos square x, ये हो गया। अब इसमें आप देखिएगा कि ये x cos x sine x, x cos x sine x, ये दोनों कैंसिल हो गए, ये और ये हो गया कट गए, तो x square sine square x plus x square cos square x. अब एक्स स्क्वायर इससे कॉमन ले लें तो आपका sine square plus cos square अंदर आएगा, sine square plus cos square क्या होता है, वन होता है, तो केवल एक्स स्क्वायर बचा ऊपर, तो यहाँ पर केवल आप एक्स स्क्वायर देख रहे हैं। मैंने कहा था ये नीचे हमेशा ऐसी, मतलब यहाँ से यहाँ तक ये ऐसे ही चल रहा है।
अब है ये सवाल संख्या क्वेश्चन नंबर आपकी फोर्टीन। इसमें जो सवाल दिया है वो आपको दिखा देता हूँ। इसमें फोर्टीन में है x square minus x plus one by x square plus x plus one. ये u है आपका, ये v है। U डैश क्या होगा, ये टू एक्स और माइनस वन। V डैश क्या होगा आपका, टू एक्स प्लस वन। ठीक, तो आप v इंटू यू डैश करिए पहले, यानी कि x square plus x plus one और टू एक्स माइनस वन। इसी तरीके से v डैश यू करिए, x square minus x plus one और two x plus one, x square minus x plus one and two x plus one. और डिनोमिनेटर में क्या होगा, v square, x square plus x plus one का होल स्क्वायर। अब इनको प्रॉपर मल्टीप्लाई करिए, सबको मल्टीप्लाई करिए। आई होप ये मल्टीप्लाई करेंगे, एक एक टर्म करना है। जैसे एक्स स्क्वायर को पहले इससे कर दिया, एक्स को इससे कर दिया, फिर वन को इस, इससे कर दिया। जब आप यहाँ पर आएंगे, जब खोलेंगे इसको, तो आप देखेंगे कि कैंसिलेशन हो जाएगा मैक्सिमम चीज़ों का। ये two x cube, two x cube cancel, ठीक है, ये टू एक्स और टू एक्स कैंसिल, ये आपका माइनस एक्स और प्लस एक्स कैंसिल, ये माइनस वन माइनस वन बताया माइनस टू, ये टू एक्स, ये टू एक्स, ये माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस ये x square, minus x square minus x square क्या बन गया, ये आपका हो गया माइनस टू एक्स स्क्वायर। तो माइनस देखिए यहाँ पर एक टू एक्स स्क्वायर ये है, एक टू एक्स स्क्वायर ये है, और ये माइनस एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स स्क्वायर बन गया माइनस टू एक्स स्क्वायर। तो एक टू एक्स स्क्वायर से ये टू एक्स स्क्वायर कट गया, एक टू एक्स स्क्वायर बचेगा केवल, और ये माइनस वन और माइनस वन टू, बाकी सब कैंसिल हो रही है। Two x square minus two आ गया। चाहे तो आप टू बाहर ले लीजिए, बस ये तो चलेगा नीचे, ये जो वी स्क्वायर है ये नीचे ऐसे ही चलेगा, वी स्क्वायर है, ट्वाइस यहाँ से बाहर ले लीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा। अगला है सवाल संख्या पंद्रह, इसमें है अंडर रूट, मैं पहले सवाल बता देता हूं आपको। Root a plus root x by root a minus root x, तो ये आपका यू हो गया, ये वी हो गया। तो यू डैश ले लेते हैं पहले, यू डैश क्या आएगा, बेसिकली क्या है इसमें यू डैश वी डैश निकालना ही मेन है, अदरवाइज तो बाकी केवल एलसीएम लेना होता है। तो यू डैश निकालेंगे क्या आएगा, रूट ए का क्या होता है जीरो, क्योंकि कांस्टेंट है, प्लस रूट एक्स का हम ऑलरेडी देख चुके क्या होता है one by two root x. मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ इसको, बता देता हूँ इसको रूट एक्स कैसे आएगा। रूट एक्स को हम लिख सकते हैं एक्स की पावर हाफ, एक्स की पावर हाफ क्या होगा, हाफ एक्स की पावर हाफ माइनस वन, यानी हाफ एक्स की पावर माइनस हाफ, यानी वन बाई टू, इसको नीचे ले आएंगे रूट एक्स, तो one by two root x आया ना आपका यू डैश। इसमें बिल्कुल ऐसे ही होगा वी में, जैसे वी डैश क्या होगा आपका, रूट ए का तो जीरो हो जाएगा, यहाँ नेगेटिव आ जाएगा। रूट एक्स का हम कैसे करेंगे, तो one by two root x, तो minus one by two root x. तो पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, one by two root x को आप करेंगे root a minus root x से, फिर root a plus root x को मल्टीप्लाई करेंगे minus two by under root x से, और यहाँ पर नेगेटिव है, पहले तो इसको नेगेटिव को नेगेटिव को आप पॉजिटिव कर दीजिए।
अब one by two root x को चाहे तो आप कॉमन ले लीजिए, तो one by two root x को कॉमन ले लिया हमने, अंदर क्या बना root a minus root x plus root a plus root x, root x root x cancel, ये होगा two root a, two root a by two root x, two two cancel, root a by root root x. लेकिन आपको मैंने बताया था ये तो चलेगा ही, ये वी स्क्वायर है, ये वी स्क्वायर है, वी क्या है root a minus root x whole square, तो root a minus root x का होल स्क्वायर। आप देखेंगे यही आंसर है इसका, root a by root x minus root a minus root x का होल स्क्वायर। सवाल संख्या सोलह है ये, इसमें आपको दिया हुआ है जो एफ एक्स है, यानी कि जो बेसिकली फंक्शन है वो क्या दिया है, वैसे तो f x by g x बताया मैंने, लेकिन ये you by we form है। इसमें है a plus sine x by one plus a sine x, ये यू है ये वी है, यू डैश क्या होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, साइन एक्स का कॉस कॉस एक्स हो जाएगा बस। वी डैश क्या होगा, ये है ए वन का जीरो हो जाएगा, कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, साइन एक्स का कॉस एक्स, तो कॉस एक्स और ए कॉस एक्स आ गया। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, वी डैश को, इस वी को यू डैश से मल्टीप्लाई करिए, मतलब one plus a sine x को कॉस एक्स से, तो one plus a sine x को कॉस एक्स से, फिर आप मल्टीप्लाई करिए ए कॉस एक्स को ए प्लस साइन एक्स से, तो ए कॉस एक्स को ए प्लस साइन एक्स से, बीच में आपका नेगेटिव है, डिनोमिनेटर में क्या आएगा one plus a sine x का होल स्क्वायर, ठीक है। अब एक एक मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये तो आप कर लेंगे ना, एक एक मल्टीप्लाई करेंगे सारा खोल देंगे। अब इसमें आप देखिएगा कि जो a sine x cos x है और a sine x cos x है, दोनों कैंसिल हो रहे हैं, एक पॉजिटिव में है एक नेगेटिव में। यहाँ पर बचेगा कॉस एक्स और minus a square cos x, तो बस आप कॉस एक्स कॉमन ले लीजिए इससे, यहाँ पर आपको इनसे कॉस एक्स कॉमन ले लेना है और कॉस एक्स जैसी कॉमन लेंगे यहाँ से बचेगा वन, यहाँ से बचेगा ए स्क्वायर, तो cos x one minus a square by ये तो ऐसे ही चलेगा, one plus a sine x का होल स्क्वायर, ये सोलवा उसका उत्तर हो गया। ये है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, इसमें है आपका टेन की power x by sine x, ये यू है ये वी है, यू डैश निकाल लेते हैं। टेन की पावर एक्स का क्या होगा, टेन की पावर एक्स मतलब ए की पावर एक्स लॉग ए, तो लॉग टेन, वी डैश क्या होगा इसमें, साइन एक्स का हो जाएगा कॉस एक्स, इसको ऐसे मल्टीप्लाई करिए साइन एक्स को टेन की पावर एक्स लॉग टेन से, तो जहाँ यहाँ देख रहे हैं आप, और वी डैश को यू से, टेन की पावर एक्स को कॉस एक्स से, और डिवाइडेड बाय क्या होगा आपका v square sine square x. अब इसको ज़रा अलग अलग कर लीजिए, इसमें अलग अलग कर लीजिए, ये साइन मैं इसको करके साइन को मैं साइन लिखूंगा, कॉस को सी लिखूंगा, साइन को एस लिखूंगा, तो साइन ये है साइन टेन की पावर एक्स लॉग टेन, नीचे मैं साइन स्क्वायर लिख रहा हूँ माइनस टेन की पावर एक्स कॉस एक्स और साइन स्क्वायर, एक साइन से एक साइन कैंसिल और इस साइन को ऊपर ले जा लेंगे तो क्या बनेगा टेन की पावर एक्स, एक काम कर रहा हूँ मैं टेन की पावर एक्स को मैं कॉमन ले ले रहा हूँ यही से, तो टेन की पावर एक्स कॉमन हो गया। अब ये ऊपर ऊपर गया, साइन, एक साइन से साइन काट दिया, साइन ऊपर ले गए, तो हो गया कोसेक एक्स और log ten minus cos by sine है, तो इस, इसको इसको कॉस बाय साइन स्क्वायर को हम लिख रहे हैं कॉस बाय साइन और नीचे वन बाय साइन, तो कॉस बाय साइन तो कॉट हो गया, वन बाय साइन को कोसेक लिख देंगे, तो होगा कोसेक एक्स और कॉट। तो टेन की पावर एक्स तो कॉमन ले लिया था, यहाँ भी कोसेक कोसेक कॉमन मिल रहा है तो इसको बाहर ले लीजिए, तो बन जाएगा कोसेक एक्स टेन की पावर एक्स अंदर log ten minus cot x. ठीक है जी, यही इसका उत्तर है। अगला है क्वेश्चन नंबर एटीन। तो इसमें क्या करेंगे, एटीन में दिया है वन, मतलब फंक्शन दिखा देता हूँ, वन प्लस थ्री की पावर एक्स और वन माइनस थ्री की पावर एक्स, ये यू है ये वी है, तो यू डैश क्या होगा इसमें, देखिए इसमें दोनों मैं एक साथ बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन नंबर एटीन और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, ये क्वेश्चन नंबर एटीन है, ये क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है। पहले क्वेश्चन नंबर एटीन बताऊंगा फिर क्वेश्चन नंबर नाइनटीन बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या होगा, ये यू है, वन प्लस थ्री की पावर एक्स, वन तो जीरो हो जाएगा, और थ्री की पावर एक्स क्या होगा, थ्री की power x log three, v dash क्या होगा, ये तो जीरो हो जाएगा, माइनस माइनस थ्री की पावर एक्स होगा, थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, ठीक है, ये यू डैश हो गया, वी डैश हो गया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले यू डैश को वी से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री को वन माइनस थ्री की पावर एक्स से, वो यहाँ आप देख रहे हैं, और वन प्लस थ्री की पावर एक्स को माइनस थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री से, मतलब इसको इससे वन प्लस थ्री की पावर एक्स से, मतलब ये फॉर्मूला लगाना है बेसिकली। जब ये हो गया और नीचे क्या होगा, वी स्क्वायर यानी कि वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर, यहाँ तक तो ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा थोड़ा क्या हो रहा है, इसको प्रॉपर पहले मल्टीप्लाई करिए, थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री और ये वन, राइट, ये तो यहाँ आ गया। उसके बाद थ्री की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, तो थ्री की पावर एक्स थ्री की पावर एक्स क्या होगा, थ्री की power two x, x plus x two x हो जाएगा और लॉग थ्री। यहाँ पर आइए माइनस माइनस प्लस कर दीजिए पहले, बाकी सारे प्लस हो जाएंगे क्योंकि माइनस यहाँ ले आए ना, प्लस हो जाएंगे। यहाँ भी थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री ये हो जाएगा, और थ्री की पावर एक्स थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, थ्री की power two x log three, ठीक है। अब इसमें देखिए ये जो है थ्री की power two x log three और थ्री की power two x log three, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये और ये कैंसिल, तो आपका थ्री की power x log three, three की power x log three, two into three की पावर एक्स लॉग थ्री हो जाएगा ये। यहाँ देखिए टू थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री, और नीचे जो ये चल रहा है वी स्क्वायर, मतलब ये जो आप शुरुआत से लेके चल रहे हैं ना ये वी वाला, ये तो चल ही रहा है, वन माइनस थ्री की पावर एक्स का होल स्क्वायर। क्लियर है? ये आपका सवाल संख्या हुआ आपका अठारह। अब मैं सवाल संख्या आपको उन्नीस बता रहा हूँ। उन्नीस में बिल्कुल सेम है, एग्जैक्टली सेम है ये। तो थ्री की पावर एक्स ऊपर वाला तो सेम है, नीचे एक्स प्लस टेन एक्स ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं अभी पहले सवाल में, इसके पहले सवालों में हमने हम कर चुके हैं। लेकिन मैं आपको बताऊंगा यू डैश क्या होगा इसमें, ये यू है ये वी है, थ्री की पावर एक्स और लॉग थ्री, वी डैश क्या होगा, एक्स का क्या होगा वन, टेन एक्स का क्या होगा सेक्स स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो आपको करना क्या होता है, आपको वी यू डैश करना पड़ता है, मतलब पहले इसको इससे मल्टीप्लाई करिए, यानी एक्स प्लस टेन एक्स को आप थ्री की पावर एक्स लॉग थ्री जो यहाँ देख रहे हैं आप, इसके बाद थ्री की पावर एक्स को आप वन प्लस एक्स स्क्वायर से करिए, थ्री की power x one plus x square, और वी को उठाइए और नीचे स्क्वायर करके लग दीजिए, तो वी स्क्वायर हो गया एक्स प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर, ओके। इसमें कुछ बन नहीं रहा है, अगर आप मल्टीप्लाई भी करें ना तो कुछ नहीं बनेगा इसमें। आपके पास केवल थ्री की पावर एक्स, थ्री की पावर एक्स दिख रहा है, इसको बाहर ले लीजिए, थ्री की पावर एक्स को बाहर लेंगे, अंदर आएगा x plus ten x log three, ये हो गया। थ्री की पावर एक्स यहाँ से लेंगे तो one plus x square x, यही इसका उत्तर है। वी स्क्वायर तो चल ही रहा है, एक्स प्लस टेन एक्स का होल स्क्वायर तो चल ही रहा है, ठीक है। सवाल संख्या है बीस, इसमें one plus log x by one minus log x, यानी कि one plus log x by one minus log x, ये यू है ये वी है। अब मैं इसको यही बता देता हूँ, यू डैश क्या होगा, वन का जीरो, लॉग एक्स का one by x, v dash क्या होगा, वन माइनस लॉग एक्स, यानी कि वन का जीरो माइनस तो आएगा, लॉग एक्स का वन बाय एक्स, तो one by x one minus one by x. तो आपको क्या करना है, वी यू डैश करना है, मतलब इसको वन माइनस लॉग एक्स को वन बाय एक्स से मल्टीप्लाई करिए जो यहाँ कर रहे हैं, ऐसी वन प्लस लॉग एक्स को माइनस वन बाय एक्स से करिए, तो वन प्लस लॉग एक्स को हमने माइनस वन बाय एक्स से किया और नेगेटिव कर दिया, मतलब माइनस कर दिया। और डिनोमिनेटर में क्या होगा, v square, one minus log x का होल स्क्वायर, ठीक है जी। अब इसमें देखिए हम क्या करेंगे, ये वन बाय एक्स को पहले ये माइनस, सबसे पहले क्या करिए, इस माइनस और माइनस को प्लस कर दीजिए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये तो प्लस हो गया, सारे प्लस हो गए। वन बाय एक्स को बाहर ले लीजिए, वन बाय एक्स को बाहर लेंगे तो क्या होगा, अंदर बनेगा one minus log x plus one plus log x, log x log x तो कैंसिल हो गया, ऊपर आए टू, ऊपर आए टू और वन बाय एक्स था, ऊपर आए टू तो टू बाय एक्स आया। अब मैंने आपको बताया कि वी स्क्वायर तो चलेगा, वी क्या है आपका वन माइनस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, तो वन माइनस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ये आपका वन माइनस लॉग एक्स का होल स्क्वायर, ठीक है जी, ये आपका उत्तर हो गया। ये सवाल संख्या था आपका बीस, उन्नीस, बीस, हम इक्कीसवां करेंगे। आ, ऐसे करते हैं, ये जो इक्कीस से लेकर आपके जो सवाल हैं तीस तक, ये सारे एनसीईआरटी के हैं, तो मैं इसको अगली बार बताता हूँ ताकि सारे एनसीईआरटी के एक साथ हो जाए, ठीक है। तो तक शुक्रिया, मेहरबानी आप सभी की।